मैं प्रायः आप लोगों से कुछ न कुछ सीखता रहता हूँ और कुछ बच्चों से विशेषकर कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनमें मुझे एक साथ दोनों चीज़ दिखते हैं, हाईली पॉजिटिव भी और हाईली निगेटिव भी। कभी-कभी मैं आप लोगों की बातों को इनडायरेक्टली कह देता हूँ, इसको आप लोग टॉन्ट मत समझिएगा, मेरा बिल्कुल ही वो उद्देश्य नहीं होता। और हो सकता है मेरी एक्टिविटी से आप लोगों को विश्वास ना हो मेरे ऊपर, लेकिन मैं ये कह भी नहीं रहा हूँ कि आप मुझ पे विश्वास करिए। हाँ, मैं कुछ प्रयोग कर रहा हूँ, उस प्रयोग के रास्ते में मुझे जो भी लग रहा है मैं बता रहा हूँ। आप लोग उससे रिलेटेड कुछ लगे तो मुझे बता सकते हैं, लेकिन मैं एक रास्ता खोज रहा हूँ और उस रास्ते पे चल भी रहा हूँ। इसीलिए मैंने कहा था कि वही बच्चे मुझसे जुड़े हैं जो मुझ पे विश्वास कर सकें, जो मेरी बातों को समझने की कोशिश करें। आप मेरे बातों को जो भी मैं कह रहा हूँ प्रयोग में लाएं और अगर लग रहा है कुछ फ़ायदा तभी विश्वास करें, अन्यथा विश्वास करने का कोई मतलब नहीं है। मैं एक कहानी से अपनी बात स्टार्ट कर रहा हूँ। एक बार बुद्ध एक गांव में गए थे। एक अंधे आदमी को कुछ लोग उसके पास, उनके पास लाए और मित्रों ने कहा कि ये आदमी अंधा है और हम इसके परम मित्र हैं और हम इसे सब भांति समझाने की कोशिश किए कि यार प्रकाश होता है, लेकिन यह मानने को राजी नहीं होता और ऐसी दलील देता है, ऐसी बात कहता है कि हम हार जाते हैं। और हम जानते हैं कि प्रकाश है, हमें देखते हुए हारना पड़ता है, यह हमें अच्छा नहीं लगता। यह आदमी हमसे कहता है कि मैं प्रकाश को छूकर देखना चाहता हूं। अब बताइए हम प्रकाश का स्पर्श कैसे करवाएं? यह आदमी कहता है छोड़ो, स्पर्श मत कराओ, मैं, मेरे पास कान है, मैं सुनकर सुनना चाहता हूं, प्रकाश को थोड़ा सुना दो, तुम थोड़ा प्रकाश में आवाज करो, मैं सुन लूं।
अब बताइए हम लोग इसको कैसे, प्रकाश को कैसे हिला के आवाज कराएं? और तो और ये कहता है मेरे पास जीभ है, मैं स्वाद तो ले लूंगा, प्रकाश का कोई ना कोई गंध तो ले लूंगा, मेरे पास नाक है। कोई उपाय नहीं है। हम लोग कैसे समझाएं इसे, क्योंकि प्रकाश तो आंखों से देखा जा सकता है और आंख इसके पास है नहीं। और ये आदमी यह कहता है कि तुम बिल्कुल फिजूल की बातें कहते हो, मुझे अंधा सिद्ध करने को प्रकाश की बातें करते हो, तुम भी अंधे मालूम होते हो। प्रकाश का खोज तुमने मुझे अंधा बताने के लिए ही कर रखा है, तुम सब मिले हुए हो। तो हमने सोचा आप इस गांव में आए हैं, शायद आप इसको समझा दें। बुद्ध ने कहा मैं इसे समझाने के पागलपन में नहीं पड़ूंगा। आदमी की आज की मुसीबत ही, आज तक मुसीबत ही उन लोगों की है जिन लोगों ने आदमी को ऐसी बातें समझाने की कोशिशें की हैं जो उनको दिखाई नहीं पड़ती। मनुष्य के ऊपर उपदेशक बड़ी महामारी सिद्ध हुआ है। वह ऐसी बातें समझता है जो उसको दिखाई नहीं पड़ती। तो बुद्ध ने कहा मैं यह गलती करने वाला नहीं हूं और मैं यह समझाने वाला नहीं हूं कि प्रकाश है। मैं तो इतना कह सकता हूं कि इस आदमी को तुम गलत जगह ले आए, मेरे पास लाने की जरूरत नहीं थी। किसी वैद्य के पास ले जाओ जो इसकी आंख का इलाज कर सके। इसे उपदेश की नहीं, उपचार की जरूरत है। तुम्हारे समझाने का सवाल ही नहीं उठता, तुम्हारी समझाई गई बात पर विश्वास करने का सवाल ही नहीं है। इसकी आंख ठीक होनी चाहिए और आंख ठीक हो जाए तो तुम्हें समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। यह खुद ही देख सकेगा, खुद ही जान सकेगा। उनको बात ठीक जची। बुद्ध ने कहा कि मैं तो धर्म को उपचार मानता हूं, उपदेश नहीं मानता, तो इसे ले जाओ। वे उस अंधे को ले गए और भाग्य की बात थी कि वो अंधा कुछ महीनों के इलाज से ठीक हो गया। बुद्ध तो दूसरे गांव चले गए थे, वह अंधा आदमी ठीक हो गया था। वह बुद्ध के चरण छूने गया और उसने उन्हें प्रणाम किया और उनसे कहा, मैं गलती में था, प्रकाश तो था लेकिन मेरे पास आंख नहीं थी। लेकिन बुद्ध ने कहा, तू गलती में जरूर था, लेकिन तूने जिद्द की कि जब तक आंख ना होगी तब तक मैं मानने को राजी ना होऊंगा। तो तेरे पास आंख का इलाज भी हो सका, तो तेरे आंख का इलाज भी हो सका। अगर तू मान लेता उन मित्रों की बात कि तुम ठीक कहते हो, मेरे पास आंख नहीं है लेकिन प्रकाश होगी, तो बात वहीं खत्म हो जाती, आंख के इलाज का सवाल ही नहीं उठता। तो जो आंख बंद करके विश्वास कर लेते हैं वे विवेक तक नहीं पहुंच पाते हैं। जो लोग चुपचाप स्वीकार कर लेते हैं वे स्वयं के अनुभव तक नहीं पहुंच पाते। जो अंधे हैं और पकड़ लेते हैं कि दूसरे कहते हैं प्रकाश है तो जरूर होगा, फिर उनकी यात्रा वहीं बंद हो जाती है। यात्रा तो तब होती है जब बेचैनी बनी रहे, बनी रहे, बनी रहे, बेचैनी छूटे नहीं। और बेचैनी तभी होती है जब मुझे लगता है कि कोई चीज़ है। लोग कहते हैं लेकिन मुझे दिखाई नहीं पड़ती, तो मैं कैसे मान लूं? मैं ही देखूं तो मानूं। यह बेचैनी मन में हो कि मेरे पास आंख हो तभी मैं स्वीकार करूं। तो ये बेचैनी रखिए और फिर विश्वास करिए। और तब तक ये बिल्कुल मत समझिए कि मैं बहुत जानकार हूं। मैं बार बार कहता हूं कि मैं खुद ट्रांजिशन स्टेट में चल रहा हूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है खुद ही, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं और शायद आप लोगों से ज़्यादा कोशिश कर रहा हूं, इसलिए आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। जय हिंद।